प्रेरक कहानी एक, बुद्ध और चक्षुपाल, एक बार भगवान बुद्ध जेत्वन विहार में रह रहे थे, विक्षु चक्षुपाल भगवान से मिलने के लिए आये थे, उनके आग्मन के साथ उनकी दिन चर्या, व्यवहार और गुनों की चर्चा भी हुई, विक्षु चक्षुपाल अंधे थे, एक दिन विहार के कुछ विक्षुओं ने कुछ मरे हुए कीरों को चक्षुपाल की कुटी के बाहर पाया और उन्होंने चक्षुपाल की निंदा करनी शुरू कर दी की उन्होंने इन जीवित प्रानियों की हत्या की, भगवान बुद्ध ने निंदा कर रहे उन विक्षूओं को बुलाया और पोचा कि क्या तुमने विक्षू को कीरे मारते हुए देखा है उन्होंने उत्तर दिया नहीं जन्व में क्या पाप किये भगवान बुद्ध ने चक्षुपाल के बारे में कहा कि वे पूर्व जन्व में एक चिकितसक थे एक अंधी स्त्री ने उनसे वादा किया था कि यदि वे उसकी आँखे ठीक कर देंगे तो वह और उसका परिवार उनके दास बन जाएंगे स्त्री की आँखे ठीक हो गई पर उसने दासी बनने के भाय से यह मानने से इंकार कर दिया चिकित्सक को तो पता था कि उस्त्री की आँखे ठीक हो गई है वो जूट बोल रही है उसे सबक सिखाने के लिए या बदला लेने के लिए चक्षुपाल ने दूसरी दवा दी उस दवा से महिला फिर अंधी हो गई वो कितना ही रोई पीटी लेकिन चक्षुपाल जरा भी नहीं पसीजा इस पाप के फल्सवरू पगले जन्म में चिकित्सक को अंधा बने